Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं एक और वीडियो लेक्चर। आज का हमारा वीडियो लेक्चर किस बारे में होगा? आज के हम किसी नए एक्ट को पढ़ेंगे या आपके दिए हुए डाउट्स में से किसी को सॉल्व करेंगे या किसी नए कॉन्सेप्ट को बिल्ड करने की कोशिश करेंगे या हम किसी और कॉम्प्लेक्स लीगल टॉपिक को डिकोड करेंगे। सर शायद इनमें से कोई भी नहीं। आज हम करेंगे MCQs को सॉल्व। किसके MCQs को सॉल्व सर? आज हम सॉल्व करेंगे उन MCQs को जिस एक्ट को हमने रिसेंटली कवर किया है, पूरे के पूरे एक्ट को खत्म किया है। मैं बात कर रहा हूं legal service authorities एक्ट की, जिसकी प्लेलिस्ट आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। ये वीडियो भी उसी प्लेलिस्ट में चला जाएगा जहां आपको पढ़ने को मिलेगा legal service authorities act 1987 के बारे में। उस एक्ट को हमने रिसेंटली खत्म किया है और अब मुझे ऐसा फील हुआ कि मैं रिसेंटली गूगल पे जाके चेक कर रहा था, मैंने टेक्स्ट बुक छानी तो मुझे पता चला कि legal service authorities एक्ट से रिलेटेड MCQs जल्दी मिल नहीं रहे हैं। मतलब आपको ज्यादा अवेलेबिलिटी नहीं है, वैरायटी ऑफ MCQs नहीं है, कॉन्सेप्ट बेस्ड MCQs की बड़ी दिक्कत है, वहां पे अवेलेबल ही नहीं है। तो मैंने सोचा कि जब मैंने आपको कवर करवा ही दिया है ये एक्ट, तो एक वीडियो लेक्चर में आपके लिए कुछ हैंडफुल ऑफ MCQs, ताकि आपको MCQ सॉल्व करके कॉन्फिडेंस आ जाए कि आपका एक्ट सही से कवर हो गया है, और उसके साथ ही साथ ये भी आपको पता चले कि क्वेश्चंस किस एम्बिट में आएंगे, किस सोल और किस स्पिरिट के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, ताकि आप अपनी प्रिपरेशन उस हिसाब से कर पाएं। एक एक्ट को पढ़ना अलग चीज होती है और एग्जाम के हिसाब से पढ़ना अलग चीज होती है। हो सकता है आप उस एक्ट को 15 बार पढ़ लें, लेकिन आप फिर भी एग्जाम में उसका एक भी क्वेश्चन अटेम्प्ट ना कर पाएं, क्योंकि एग्जाम में जिस स्पिरिट और जिस टोन के क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं उसके हिसाब से आपकी तैयारी नहीं हुई है। तो हमने एग्जाम के पर्पज से क्वेश्चंस को ड्राफ्ट किया है ताकि आपका डाउट क्लियर हो जाए कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आएंगे, और जल्दी से हम ये हैंडफुल ऑफ MCQs है, 5 मिनट में आप उनको सॉल्व कर लेंगे। और मेरी एडवाइस है कि अगर आपने इससे पहले हमारे वीडियो लेक्चर्स को नहीं देखा है legal service authorities act के, तो आप पीछे जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं और उसके बाद आप यहाँ पे आइए और इन क्वेश्चंस को सॉल्व करिए, तो आपके लिए और भी ज्यादा आसानी हो जाएगी। या दूसरा काम आप ये कर सकते हैं कि सीधे हमारे साथ MCQs को सॉल्व करिए और जहां आपको डाउट आता है आप वीडियो को पॉज करिए, उससे रिलेटेड हमने टॉपिक वाइज बनाए हैं वीडियोस, तो आप टॉपिक वाला वीडियो देखिए और फिर आके आगे बढ़िए। चलिए जल्दी से हम शुरू करते हैं सॉल्व करना किसको, MCQs को सर, किसके, legal service authorities act के। चलिए भाई शुरुआत से शुरू करते हैं। When did the Legal Services Authorities Act 1987 come into force? भाई in force कब हुआ था वो Legal Service Authorities Act? कोई अगर आप में से गेस करना चाहे तो आप जल्दी से गेस कर सकते हैं, वरना मैं तो टिक कर दूंगा। एक ही डेट थोड़ी सी रूल आउट दिख रही है और वही है उसका सही answer, that is option number D, that is 9th of November 1995। I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा, इसमें एज सच कोई डाउट का पॉइंट है ही नहीं। आगे बढ़ते हैं, पहला क्वेश्चन का आंसर है 9th नवंबर 1995। नोट डाउन करके चलिए, 9th नवंबर 1995 को क्या हुआ था?
इनफोर्स हुआ था legal service authorities act 1987। Second question, when did the Legal Service Authorities Act 1987 got the President's assent? अब इसमें कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं, अगर आपको कभी भी प्रेसिडेंट्स असेंट चेक करना है तो आप जहां सेक्शन 1 दिया होता है ना बेयर एक्ट का, वहां पे जाइए तो आपको राइट साइड पे ऊपर की तरफ एक डेट लिखी दिखेगी, ऐसे ब्रैकेट में यूं राइट साइड। मान लीजिए ये पूरा का पूरा पेज है तो यहां पे छोटे से में एक लिखा होगा डेट, वो डेट होता है जिस दिन प्रेसिडेंट से असेंट मिला होता है उस पर्टिकुलर एक्ट को। यहां पे कब मिला था, अगर आप में से कोई गेस करना चाहे या आप में से कोई रिकॉल कर पाए, इसका सही जवाब है इलेवेंथ अप्रैल को मिला था क्या? नहीं सर। वन ऑफ, uh, फर्स्ट ऑफ मई को मिला था? नहीं सर। फर्स्ट नवंबर को मिला था? नहीं सर। इलेवेंथ ऑफ अक्टूबर को मिला था। अगर अक्टूबर की दो डेट होती तो हमें थोड़ा कंफ्यूजन भी होता, लेकिन हमें क्योंकि फर्स्ट डेट ही पता थी और हम क्लियर कर लिया कि हाँ ग्यारह तारीख को मिला था और अक्टूबर के महीने में मिला था, एक ही है, तो इलेवेंथ ऑफ अक्टूबर उसका सही जवाब होगा। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। Next question, Lok Adalat in the Legal Service Authorities Act 1987 is mentioned in. अब ये बोल रहा है कि लोक अदालत जो है, जिसके बारे में हमने बहुत ज्यादा ब्रीफ में पढ़ा इस पर्टिकुलर एक्ट में, वो कौन सी जगह पे मेंशन किया गया है। अब ये क्वेश्चन दो पार्ट में हो सकता था, वो पूछ सकता था कौन से सेक्शन में दिया है, लेकिन ऑप्शंस देख के समझ में आया कि सर ये तो चैप्टर पूछ रहा है। अब कुछ बच्चे प्रिपेयर्ड रहते हैं कि सर हम तो सीधे सेक्शन हमें पता है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि पहली चीज तो आपको पता होना चाहिए कि इस पर्टिकुलर एक्ट में कितने सेक्शन और कितने चैप्टर्स हैं, और दूसरी चीज आपको क्या पता होनी चाहिए कि कौन सी चीजें स्पेसिफिकली कौन से चैप्टर में दी हुई हैं। तो अगर चैप्टर फाइव नहीं सर, चैप्टर फाइव में नहीं दिया, चैप्टर फाइव में कुछ और दिया है, अगर आप में से कुछ लोग उसको रिकॉल कर पा रहे हैं तो। चैप्टर सेवन नहीं सर, चैप्टर सेवन क्या आखिरी चैप्टर है, वहां पे भी मिसलिनियस दिया हुआ है। चैप्टर फोर नहीं सर, चैप्टर फोर भी नहीं, चैप्टर सिक्स की बात है ये, चैप्टर सिक्स में दिया हुआ है क्या, लोक अदालत। ठीक है सर, लोक अदालत का आंसर भी अब हमें पता चल गया। आगे बढ़ते हैं। सेंट्रल अथॉरिटी, जो मैं आपको बार बार बता रहा था, क्या central authority in the Legal Service Authorities Act 1987 refers to. मैंने बोला था अथॉरिटी नाम के शब्द मिलेंगे, सेंट्रल अथॉरिटी, डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी और स्टेट अथॉरिटी। इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है, जल्दी से सॉल्व करते हैं। सेंट्रल अथॉरिटी का मतलब क्या होता है? सेंट्रल अथॉरिटी इस पर्टिकुलर एक्ट में रेफर करता है किसको? वो अथॉरिटी जो सेंट्रल लेवल पे काम करती है इस पर्टिकुलर एक्ट में, जिसका नाम है नालसा, यानी कि नेशनल legal services authority. तो नेशनल legal services authority कहां पे लिखा है? ऑप्शन नंबर बी में। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही ऑप्शन होगा, लेकिन एक बार देख लेते हैं बाकी के ऑप्शन क्या कह रहे थे। पहला ऑप्शन क्या रहा था? नेशनल legal services एसोसिएशन। नहीं, ये किसी प्रकार का कोई एसोसिएशन नहीं है, तो ये गलत हो गया। थर्ड ऑप्शन कह रहा था नेशनल legal services कमेटी। नहीं सर, ये कोई कमेटी नहीं है, ये एक अथॉरिटी है। मैंने आपको कमेटी और अथॉरिटी के बारे में भी बहुत ब्रीफ में एक्सप्लेन किया था, बहुत समराइज वे में, लेकिन बहुत क्रिस्प तरीके से आपको समझा दिया था कि कमेटी और एसोसिएशन में क्या फर्क है इस पर्टिकुलर, सॉरी कमेटी और अथॉरिटी में क्या फर्क है इस पर्टिकुलर एक्ट में। और उसके साथ ही साथ मैंने आपको यह भी बता दिया था कि जो भी हमारी कमेटी होगी वो सबॉर्डिनेट होगी अथॉरिटी के, अथॉरिटी के पास ज्यादा अथॉरिटेटिव पावर होगी। बोथ बी एंड सी का तो सवाल नहीं उठता, तो सही ऑप्शन हो गया ऑप्शन नंबर बी। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं।
आगे बोल रहा है which one of the following is not a compulsory establishment under legal service authorities act. Compulsory establishment का मतलब मुझसे कुछ लोग पूछेंगे तो मैं अभी से बता देता हूं। कंपलसरी एस्टैब्लिशमेंट का मतलब ये हुआ जिसका एस्टैब्लिशमेंट, जिसकी स्थापना होना कंपलसरी नहीं है, यानी कि जरूरी नहीं है कि वो हो, जरूरत पड़ने पे हो सकता है और ना जरूरत होने पे हट भी सकता है, और या हो सकता है उसका एस्टैब्लिशमेंट ही ना किया जाए। देखते हैं sir, supreme court legal service committee, नहीं sir, supreme court legal service committee तो सुप्रीम कोर्ट में होना बहुत जरूरी है, तो ये पार्ट गलत नहीं है, ठीक है। District legal service committee, district legal services committee, ये क्या है? अब यहां पे बच्चा कंफ्यूज हो जाएगा, वो बोलेगा ऐसी नाम की तो चीज ही एग्जिस्ट नहीं करती है, डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस कमेटी नाम की तो चीज ही एग्जिस्ट नहीं करती, तो हो सकता है यहां पे क्या पूछा है, नॉट बोला है, तो मैं इसी को टिक कर देता हूं, लेकिन नहीं, ये बोल रहा है which one of the following is not a compulsory establishment, मतलब उस, उस एस्टैब्लिशमेंट का होना कंपलसरी नहीं है, लेकिन वो एस्टैब्लिशमेंट नाम की चीज एग्जिस्ट करती है, और डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस कमेटी नाम की तो चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती, इसलिए इसके लिए हो गया big no, option number B नहीं हो सकता है। नेशनल legal services कमेटी, अब फिर इसमें कंफ्यूज हो जाओगे कि नेशनल लीगल सर्विस कमेटी ये भी कोई चीज नहीं होती, नॉट पूछ रहा है इसको लगा देते हैं, नहीं, ये चीज एग्जिस्ट ही नहीं कर रही, और ये सवाल सिर्फ ये जानना चाह रहा है कि ऐसी कोई चीज जो एग्जिस्ट करती हो लेकिन उसका एग्जिस्ट करना रियल लाइफ में, प्रैक्टिकलिटी में कंपलसरी ना हो। सही जवाब है तालुक लीगल सर्विस कमेटी। ये डिस्क्रिप्शन पे होता है, जरूरत पड़ने पे तालुक लीगल सर्विस कमेटी बनाई जा सकती है और जरूरत ना होने पे नहीं बनाई जा सकती, स्टैब्लिश नहीं करी जा सकती, या ना जरूरत होने पे उसको हटाया और बंद भी किया जा सकता है। इस एक्ट को पढ़ने के बाद हमें पता चलेगा। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। Who constitutes NALSA? नालसा मतलब क्या हुआ? नालसा मतलब हुआ sir central authority. Central authority मतलब क्या? नेशनल legal service authority, यही मतलब है इसका, बस उससे ज्यादा और कुछ भी नहीं। इन बातों को आपको अपने ध्यान में बैठा के रखना है, ठीक है। Who constitutes NALSA under legal service authority act? NALSA की स्थापना किसने करी, किसमें, किसके अंडर में? National legal service, legal service authority 1987 के अंडर में। देखते हैं, स्टेट गवर्नमेंट हो ही नहीं सकता सर, चांस ही नहीं है। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि नेशनल की बात है, स्टेट गवर्नमेंट नेशनल अफेयर्स में कहां कुछ एस्टैब्लिशमेंट कर पाएगी। प्रेसिडेंट, अब इसमें बच्चा कंफ्यूज होगा, हाँ यार प्रेसिडेंट कर सकता है, क्योंकि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला भी होगा तो प्रेसिडेंट ने तो अलाउ किया होगा ना, तो ये भी गलत जवाब है। सही जवाब है सेंट्रल गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट से स्थापना हुई, लॉ मिनिस्ट्री भी नहीं। असल में अगर होगा तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी, लॉ मिनिस्ट्री एज स्पेसिफिक नहीं करेगी। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं, ये भी हमें क्लियर है। अब देखते हैं who can be the executive chairman of NALSA under legal service authority. सबसे पहले नालसा को अंडरलाइन कर लीजिए, क्वेश्चन कभी भी आएगा मार्क कर लीजिए कि किसके बारे में पूछ रहा है, आप सही से ध्यान कर पाएंगे। एग्जीक्यूटिव चेयरमैन के बारे में पूछ रहा है, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन के ऊपर भी एक इंसान होता है, कौन होता है वो? वो होता है पैट्रन इन चीफ, यानी कि पैट्रन इन चीफ कौन होता है? चीफ जस्टिस होते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि चीफ जस्टिस तो नहीं है, उसके नीचे की बात हो रही है, समझने की कोशिश करते हैं। Chief justice of India option cut गया। Any जज who of the Supreme Court जो कि रिटायर हो चुके हैं। ये बोल रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के कोई भी जज जो रिटायर हो चुके हैं, ये बात आधी सही है। क्यों आधी सही है अभी समझ में आ जाएगा, प्लस लगाते हैं इसके आगे। एनी रिटायर्ड और सर्विंग जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, ये सही ऑप्शन है कि सर कोई सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड या कोई ऐसा जज जो कि अभी सर्व कर रहा हो, वो क्या हो सकता है, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन हो सकता है नालसा का। एग्जीक्यूटिव चेयरमैन के पावर के बारे में भी थोड़ा ध्यान कर लेते हैं। रियल पावर किसमें वेस्ट करती है एग्जीक्यूटिव चेयरमैन को। मेंबर सेक्रेटरी को कौन पावर देता है कि वो साइन करेगा, सारे के सारे ऑर्डर्स को ऑथोराइज करेगा, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन। और एग्जीक्यूटिव चेयरमैन ही अलाउ करेगा कि मेंबर सेक्रेटरी के अलावा और कोई सील स्टैंप नहीं लगा सकता उनके ऑर्डर्स पे। ये भी हमें बात क्लियर हो गई। सीनियर मोस्ट जज of the Supreme Court after CJI. अब जो बच्चे ने नालसा में काम किया है या सालसा में इंटर्नशिप करी है, जो भी जो भी जो इनसे बॉडी से ऑर्गेनाइज रहा है, वो इस ऑप्शन को टिक कर देगा। वो इस ऑप्शन को टिक क्यों करेगा? क्योंकि रूल ये कहता है ऑप्शन नंबर सी का कि कोई रिटायर्ड या सर्विंग जज, लेकिन प्रैक्टिस को अगर आप फॉलो अप करेंगे तो प्रैक्टिस में आपको पता चलेगा क्या, प्रैक्टिस में एक्चुअल में ये थर्ड पॉइंट है, डी पॉइंट, क्या कि जो सीजीआई के बाद जो नेक्स्ट सीनियर मोस्ट जज होते हैं उनको एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बनाया जाता है, किसका, नालसा का। इसका जीता जागता एग्जांपल है present time D Y Chandrachud patron in chief हैं नेशनल legal services authority के, और justice Sanjay Kishan Kaul executive chairman है जो कि सीजीआई के जस्ट नीचे के सीनियर मोस्ट जज इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के। प्रेजेंटली जब ये वीडियो बन रहा है तब, वरना आप पता चला छह महीने बाद जब ADPO का एग्जाम आया तब आप इस वीडियो को देख रहे हैं और कमेंट करके बोलेंगे हाँ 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 सर को इतना भी नहीं पता। तो प्रेजेंट टाइम में आज की तारीख आपको चेक करनी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आज की तारीख से मुझे याद आया, जो बच्चे आज इस वीडियो को देख रहे हैं, प्रेजेंट टाइम में देख रहे हैं या कल देख रहे हैं, यानी कि संडे के दिन देख रहे हैं, और इस वक्त सुई में दोपहर में एक नहीं बजे हैं, तो आप Competition Community आके अपना Scholarship Test दे सकते हैं कल, यानी कि संडे को Scholarship Test, यानी कि 29 अक्टूबर को Scholarship Test होने जा रहा है और उसको मिस आपको नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि सिर्फ स्कॉलरशिप ही नहीं, बहुत एक्साइटिंग गिफ्ट्स भी मिलने वाले हैं और ये Scholarship Test पूरी तरह से फ्री है, पूरा रिवीजन भी हो जाएगा, एक, एक टेस्ट भी अटेम्प्ट हो जाएगा फ्री में, Competition Community का आपको एक्सपीरियंस भी हो जाएगा कि एक्सेलेंस कैसा स्वाद चखाती है, और उसके साथ ही साथ अगर आपने अच्छा परफॉर्म कर दिया तो आपको स्मार्टफोन, स्मार्ट वॉच, ईयरबड्स, हर टाइप के गिफ्ट मिलेंगे, तो उसको मिस मत करिएगा। खैर आगे बढ़ते हैं, आगे के क्वेश्चंस को जल्दी जल्दी देखते हैं। Who can be the executive chairman of SALSA? पहले वाले क्वेश्चन में क्या बोल रहा था? नालसा। अब क्या बोल रहा है? सालसा। नालसा था नेशनल legal services authority, सालसा होगा स्टेट legal services authority. कोई ज्यादा फर्क की बात नहीं है, वहां पे भी चीफ जस्टिस नहीं हो सकते थे, यहां पे भी नहीं होंगे। एनी रिटायर्ड जज, आधी बात है सर, इसमें कुछ ऐड करोगे तो ये सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी सही है, एनी रिटायर्ड और सर्विंग जज ऑफ द हाई कोर्ट। ठीक है सर, सीनियर मोस्ट जज of the high court practice में तो है, प्रैक्टिस में तो है, मैं गलत नहीं बोलूंगा। अब छत्तीसगढ़ के अगर उसमें बात करें तो जस्टिस सिन्हा क्या है, चीफ जस्टिस है, तो वो क्या है, स्टेट legal services authority के पैटर्न इन चीफ हैं। और एग्जीक्यूटिव चेयरमैन कौन है? जस्टिस, जस्टिस भादुरी। भादुरी सर जो है इस वक्त कौन है, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है, क्योंकि वो सीजीआई के जस्ट नीचे आते हैं। लेकिन प्रैक्टिस में क्या है कि किसी रिटायर्ड और किसी भी और दूसरे जज को बनाया जा सकता है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं।
हाँ, अब बताइए भाई विच सेक्शन, अभी आया सेक्शन बेस्ड क्वेश्चंस जो आपसे रिसेंटली पूछा जा सकता है एग्जाम में, बहुत ज्यादा कॉमनली आएगा। सेक्शन के बारे में पूछ रहा है किसके, legal services authorities एक्ट के, जो किसके बारे में बात कर रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन के। कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब पढ़ने वाला संविधान नहीं, बनने से मतलब है किसके, नेशनल legal services authority के। इनमें से कौन सा सेक्शन बता रहा है कि नेशनल legal services authority बनेगी या नेशनल legal services authority रहेगी, वो बात कर रहा है सेक्शन थ्री में। टू नहीं है, फोर नहीं है, ट्वेल्व नहीं है, ट्वेल्व तो हो ही नहीं सकता सर, ट्वेल्व कहां पहुंच गए आप। ट्वेल्व किसके बारे में बात करता है, लीगल एड किसको मिलेगा, याद करिए, अपने दिमाग में रिमाइंड करते चलिए। ठीक है सर, तो सेक्शन थ्री इसका जो है सही ऑप्शन होगा। आगे बढ़ते हैं। Powers of Lok Adalat of permanent Lok Adalat is provided in. Lok Adalat और परमानेंट लोक अदालत की पावर कहां दी हुई है, ये अब हम आगे आगे जंप करके चैप्टर सिक्स के आसपास की बात है और चैप्टर सिक्स के बाद भी हो सकता है, तो अब आप गेस करने की कोशिश करिए। सेक्शन ट्वेंटी फोर नहीं सर, सेक्शन twenty two yes sir, twenty one नहीं सर, ट्वेंटी थ्री नहीं सर, सेक्शन ट्वेंटी टू याद करिए, हमने पढ़ा था इसको कि सेक्शन ट्वेंटी टू में क्या दिया हुआ है, पावर दिया हुआ है लोक अदालत का और परमानेंट लोक अदालत का। और लोक अदालत किसको कहते हैं, is it a form of ADR? Yes sir, it is a form of ADR. ठीक है, ये क्वेश्चन रिपीटेड है, ये दोबारा आ गया, यहीं पे हम ट्वेंटी टू लगा लेते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। ठीक है सर, आगे बढ़ के देखते हैं और क्या आता है हमारे पास। Establishment of high court legal services committee. अब हमने लीगल सर्विस कमेटी के बारे में बात कर रहे हैं, किसके, high court legal services committee, जो कि दिया हुआ है कहां पे, थर्टीन ए में दिया है क्या? नहीं, थर्टीन ए है भी क्या, एक बार जरा चेक करना। इलेवन ए में दिया है क्या? इलेवन ए तो है भाई, इलेवन ए है मुझे पता है, लेकिन इसमें दिया है क्या, लग तो नहीं रहा है। नाइन ए में दिया है क्या, लग तो नहीं रहा है, क्योंकि एट ए में दिया है, लगेगा कैसे, एट ए में दिया है, जाके आप फटाफट चेक कर लीजिए, एट ए में दिया हुआ है क्या, high court legal services committee. आगे बढ़ते हैं, अब क्या कह रहा है, which one of the following is not a criteria to give legal services under legal. Section number twelve, जल्दी से आप चाहें तो खोल सकते हैं अपनी बेयर एक्ट में, उसमें क्या दिया हुआ है, किन किन लोगों को legal services प्रोवाइड करी जाएंगी, इसके बारे में बात कर रहा है। अब ये वाला क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि ये जो नीचे जो चार दिए गए हैं उन सेक्शन ट्वेल्व के हिसाब से इनमें से किन को लीगल एड नहीं दी जाएगी, यानी वो एलिजिबल नहीं होगा लीगल एड के लिए क्लेम करने को। ठीक है सर, देखते हैं। वुमेन और चाइल्ड, उसका पार्ट बी देखिए, पार्ट बी में ही लिखा है, सबसे पहले लिखा है schedule caste and schedule tribe, second में क्या लिखा है, सेकंड में लिखा है एनी वुमेन और चाइल्ड, तो वुमेन और चाइल्ड का कैटेगरी यहां सेटिस्फाई हो गई, इसका मतलब ये दोनों तो हैं। Annual income less than ceiling limit, ये भी बात सही है सर। लास्ट पॉइंट पर जाइए सेक्शन ट्वेल्व के, वो क्या कह रहा है, एनुअल इनकम जिसकी सीलिंग लिमिट से कम होगी वो उसके लिए एलिजिबल होगा। सीलिंग लिमिट क्या है सर, एनुअल इनकम एक लिमिट से कम, यानी कि छत्तीसगढ़ में डेढ़ लाख, मध्य प्रदेश में दो लाख, महाराष्ट्र में तीन लाख, इस तरह से कुछ नहीं है। Person belonging to other backward classes, अब यहां मामला अटक गया, कोई बच्चा जो बहुत हड़बड़ी में है, क्योंकि legal services authorities एक्ट है, पांच छह क्वेश्चन आएंगे, छोड़ दो हटाओ। एडीपीओ में आखिरी के समय जब हम सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर लेंगे तब हम आएंगे legal services authorities एक्ट पे। ये पांच क्वेश्चन, ये चार क्वेश्चन आपको कितना हेल्प कर सकते हैं इसका आपको आइडिया इल्म भी नहीं है। तो अब इसमें क्या हुआ, person belonging to other backward classes, backward classes देखा, वो सेक्शन ट्वेल्व का पॉइंट नंबर वन बैकवर्ड क्लासेस के बारे में बात करें तो इसको खटाक से टिक मार दिया कि ये भी होगा ही होगा। नहीं, ये बात कर रहा है, सही ऑप्शन ये है कि इसको नहीं मिलेगा, क्यों? क्योंकि ये ओबीसी के बारे में बात कर रहा है, अदर बैकवर्ड क्लासेस, ध्यान रखना है हमको। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Establishment of taluk legal service committee is given under. अब तालुक लीगल सर्विस कमेटी कहां दिया हुआ है आप याद करिए, सबसे पहले नालसा दिया है, फिर सालसा दिया है, फिर डालसा दिया है, फिर उसके बाद आखिरी में कहीं तालुक लीगल सर्विस कमेटी आया है, इसका मतलब इलेवन ए। बात की बात है, ट्वेल्व ए नहीं, टेन ए नहीं, तो cross big cross, eleven A is the right answer. आगे बढ़ते हैं जल्दी से, इन सब क्वेश्चंस में तो टाइम भी वेस्ट करने की जरूरत नहीं, आप बस एक बार पढ़िए और खटाक से खत्म कर दीजिए। Who can be a member secretary of state authority under legal service authorities act? Member secretary कौन हो सकता है? अब ये थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन हो गया, ये कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन हो गया। अगर आपने पढ़ा है, सही से पढ़ा है तो आपको पता होगा। जल्दी से देखते हैं। A person belonging to the state higher judicial services, हाँ ये कैटेगरी होनी चाहिए। Not lower in rank than of a district जज, हाँ ये तो होना चाहिए, ये तो हमें अभी सुनने में सही लग रहा है। आगे के ऑप्शन भी देख लेते हैं। Person belonging to the state higher judicial service, अच्छा ठीक है, स्टेट हायर जुडिशियल सर्विस, ये बात भी सही है। Not lower in rank than of assistant district जज, ये क्या होता है? असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट जज तो नहीं था, मुझे अच्छे से याद है, तो ये वाला ऑप्शन गलत हो गया। Person belonging to the civil services, ये भी मैटर गलत है, Civil Services कहां लिखा था, लेकिन चलो आगे पढ़ लेते हैं। Not lower in rank than of than that of a district magistrate, नहीं सर ये भी गलत है, ये भी गलत है। ये क्वेश्चन क्या है पता है? चोकर क्वेश्चन है। चोकर की कैटेगरी में क्यों आ रहा है ये? जिस पर्सन ने इस एक्ट को नहीं पढ़ा है वो मेंबर सेक्रेटरी सुनेगा तो वो सेक्रेटरी को रिलेट करेगा किससे? Civil Services से। सेक्रेटरी कौन? मिनिस्ट्री के सेक्रेटरीज। नालसा कौन है? नेशनल बॉडी है। अगर वो यहाँ पे क्या लिख देता, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है स्टेट अथॉरिटी, ठीक है, member secretary of a state authority. अब वो स्टेट अथॉरिटी से क्या सोचेगा अगर उसको नहीं पता है? मान लो यहाँ पे लिखा होता है सेंट्रल अथॉरिटी, तो वो क्या सोचता है? सेंट्रल गवर्नमेंट की अथॉरिटी का मेंबर सेक्रेटरी, इसका मतलब कोई सिविल सर्विस, और वो यहाँ जाके क्लिक कर देता। क्या ऑप्शन नंबर सी सही है, लेकिन इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। स्टेट हायर जुडिशियल सर्विस से होना चाहिए और डिस्ट्रिक्ट जज की रैंक से नीचे का नहीं होना चाहिए। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं फटाफट। अब क्या कह रहा है? Every award of the Lok Adalat shall be deemed to be a, Lok Adalat के हर अवार्ड को क्या माना जाएगा सिविल के केसेस में? Decree of a civil court, एक सिविल कोर्ट की decree. Judgement of a criminal court नहीं सर, क्रिमिनल कोर्ट के तो मैटर ही नहीं आते। Order of a high court नहीं, judgement of a high court नहीं। Order of a high court किसी दूसरी कोर्ट को कैसे बोल देंगे, और judgement of a high court मजाक चल रहा है क्या कोई? तो वो decree of a civil court हो जाएगी। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब section 10 of the legal service authorities act, section 10 किस बारे में बात करता है, याद करने की कोशिश करिए। अभी हमने 11 ए में क्या पढ़ा था, 8 ए में क्या पढ़ा था, उन दोनों के बीच में क्या आ सकता है, तो वो आएगा functions of the district authority. District authority के फंक्शंस के बारे में बात करी गई सेक्शन 10 में। इनमें मैं आपको कुछ एक्सप्लेन इसलिए नहीं कर रहा हूं क्योंकि आपने बस एक बार हमारा पिछला वीडियो जाके देखिए, अगर आपने नहीं देखा है या बेयर एक्ट को पलट लीजिए, आपके दिमाग में सारे पॉइंट क्लियर हो जाएंगे। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं।
Which section of the Legal Service Authorities Act 1987 deals with the criteria to giving legal service, जिसके बारे में मैं अभी तीन बार बता चुका हूं इसी वीडियो में, तीन बार। याद आ रहा है अभी भी कि अभी भी आप लोग नहीं याद कर पा रहे हैं? सेक्शन 17 है क्या? नहीं सर, आप आगे बढ़ गए। सेक्शन 14 है क्या? इसके आसपास की बात है लेकिन ये नहीं है। सेक्शन 19 है क्या? नहीं, ये भी नहीं है सर, ये तो आप और आगे बढ़ गए। सेक्शन 12, दो ही सेक्शन है, 12 और 13 उस, उस स्पेसिफिक चैप्टर में जिसमें किसके बारे में बात करी गई, जिसमें बताया गया है कि लीगल एड यानी legal services लेने के लिए कौन-कौन से लोग एलिजिबल होंगे। ठीक है सर, और आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? The legal service authorities act 1987 has, अब इसमें कितने सेक्शन और कितने चैप्टर्स हैं? मैं जो वीडियो लेक्चर सीरीज चला रहा था उसके शुरुआत से आपको बता रहा था कि भाई साहब, मेरे दोस्तों, माय डियर स्टूडेंट्स, इसमें कितने हैं सेक्शंस? 30 सेक्शंस है, केवल छोटा सा एक्ट है। आपने छोटा एक्ट बोलते बोलते सर उसमें 6-7 वीडियो बना दिए। मैंने हर चैप्टर का एक अलग वीडियो बनाया है, इसका मतलब 7 वीडियो तो वहां पे ऐसे ही हो गए, और मैंने आंसर लीक कर दिया ये बात बोल के, इसका मतलब ये है कि 7 चैप्टर हैं। 7 चैप्टर है मतलब इन दोनों में से सही है। और मैं शुरुआत से बोल रहा था कि सेक्शन केवल 30 है और ये ऑप्शन इसके साथ सही हो जाता है, 30 सेक्शन 7 चैप्टर्स। तो मैंने 7 अलग-अलग वीडियो बनाए, हर चैप्टर का एक अलग वीडियो है। और आठवां वीडियो क्या डाला हुआ है? आखिरा आ, आठवां वीडियो यानी कि एक वीडियो जो एक्स्ट्रा डाला है वो असल में पहला वीडियो है जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया है आपको कि legal service authorities act असल में है क्या। ठीक है सर, ये बात तो साउंड हो गई, एकदम क्लियर है। अब हमारे पास और क्वेश्चंस नहीं बचे हैं। ये क्वेश्चंस किस लिए थे? ये क्वेश्चंस थे आपको ये बात समझाने के लिए कि legal service authorities act आपने पढ़ तो लिया, बहुत अच्छे से पढ़ लिया, लेकिन उसके क्वेश्चंस किस प्रकार के आएंगे। दो टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं इसमें। पहला टाइप क्या है? सेक्शन बेस्ड क्वेश्चन, जिसमें आपसे टिपिकली सेक्शन पूछेगा, और दूसरा आ सकता है कॉन्सेप्ट, जिसको हम क्या कहेंगे? माइन्यूट्स। वो माइन्यूट्स उठाएगा, जैसे कि वो मेंबर सेक्रेटरी वाला क्वेश्चन कि सर ये जो मेंबर सेक्रेटरी की आपने बात करी, ये मेंबर सेक्रेटरी कौन हो सकता है? ये कंसेप्चुअल है और बहुत माइन्यूट पॉइंट को उठाया उसने, एक सबसेक्शन की छोटी सी लाइन को उठाया। सबसेक्शन के बारे में अगर स्पेसिफिकली बात करी जाए तो वो सबसेक्शन 3 था उस स्पेसिफिक सेक्शन का। ठीक है, आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। ठीक है, तो ये बात हमारी यहाँ पे कंप्लीट हुई। Legal service authorities act के आपने कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व किया। अगर अभी भी मन में कोई डाउट रह गया तो आप हमें बता सकते हैं, हम उसको सॉल्व कर देंगे। और अगर अभी भी आपके मन में कोई किसी प्रकार की क्वेरी है, कोई डाउट रह गया तो आप हमें बताइए, हम उसके स्पेसिफिक एक वीडियो आपके लिए लेके आएंगे। इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। आई होप आपको पसंद आया होगा। और जाने से पहले आखिरी इंफॉर्मेशन, कल यानी कि संडे के दिन यानी कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को 1 बजे से 3 बजे तक Scholarship Test कहां पे? Competition Community Bilaspur में, मंगला चौक सेंटर पे। इस अपॉर्चुनिटी को मिस मत करिए, क्योंकि अच्छी ऑप्शंस, अच्छी अपॉर्चुनिटीज इतनी जल्दी और इतनी आसानी से नहीं मिलती हैं। रेयरेस्ट ऑफ रेयर अपॉर्चुनिटीज हैं, इनको दोनों हाथ से ग्रैब करिए और अपने करियर को एक नई शेप दीजिए, एक नई डायरेक्शन दीजिए। Thank you very much.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।